सब्सक्राइब कीजिए टेक्निकल गुरूजी चैनल को और बेल आइकन को दबाईए लेटेस्ट टेक्नलोजी वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए दोस्तो वाई फाई तो हम सभी काम में लेते हैं और ऐसे में दोस्तों वाई फाई पर जो हमारी सिक्यरिटी है वो भी एक ब़ूत बड़ा कंसर्ण बन जाता है जब में दोस्तों इंदेखते हैं कि भ propriet आभी वाई ऐसा नहों कि कोई हमारा हैक कर ले या फर दोस्तों हम है टेक्निकल गुरू जी चलिए शुरू करते हैं दोस्तों यहाँ पर वाई-फाई को हम सभी मतलब इतना काम में लेते हैं कि चाहे दोस्तों आपका लैप्टॉप हो, फोन हो, टेबलेट हो, कम्प्यूटर हो इन फार्ट दोस्तों ऐसे बहुत सारे स्मार्ट डिवाईसेज भी आते हैं जहां पर हम काम में लेते हैं वाई-फाई का फिर चाहे दोस्तों कोई स्मार्ट बलब बर दोस्तों कोई और स्टैप का स्मार्ट स्पीकर हो कोई भी दोस्तों alarm के लोगो camera हो वगरे वगरे तो यहाँ भी जो Wi-Fi की security है वो दोस्तिक बहुत ही बड़ा concern बन जाती है अभी जो हम currently दोस्तों काम में ले रहे है latest वो है WPA2 जो की आ गया था 2004 में और उसके बाद से दोस्तों अभी तक इसमें कोई भी improvements नहीं हुए कोई भी changes नहीं हुए और दोस्तों recently आपको इसी साल है फिर आप पहले बहुत बार ऐसा देखने सुनने को मिला होगा कि जो Wi-Fi devices हैं वो हैं hacking के लिए विड लेबल जहाँ पर दोस्तों कोई भी अगर किसी cafe में और वहां दोस्तों आपको मिल जाता है कहीं पर अगर open Wi-Fi network तो उसको use करना तो बड़ा ही आसान है मजा आता है कि जो data दोस्तों है वो जाएगा बिल्कुल भड़ी है फ्मुफ्त में लेकिन यहां पर दोस्तों होती दिक्कत ऐसी कि अगर कोई hacker बैठा है तो वो दोस्तों जो बाकी लोग use कर रहे है उस Wi-Fi network को उनके जो data को दोस्तों track कर सकता है उसके अलावा वो उनके लिए कई बार नकली pages को भी host कर सकते हैं तो अगर आप मान लिए जागे होलते हैं Facebook को तो आपको जो Facebook का login पर जाएगा वो आएगा एक नकली वाला जिसके लिए जोस्तों आपको ID password है वो उस hacker के बास पहुँच जाएगा तो attacks दोस्तों तरह तरह के पॉसिबल थे in fact दोस्तों सबसे common attack था वो था brute force or a dictionary attack जहाँ पर अगर मान लिए आपको connect करना है किसी Wi-Fi के सामने तो आपको दोस्तों उसका Wi-Fi का आपका दिख गया ठीक है आपने उस पर OK कर दिया उसके बाद दोस्तों पूछता है password तो वहाँ पर आप जो है वो dictionary में जितने भी words है सभी को लगा तो एक साथ दोस्तों आप लगा तो WPA3 है यह पहली बात तो उसको इंक्रिप्टिन प्रवाइड करेगा पब्लिक Wi-Fi या फिर ओफन Wi-Fi नेट्वर्क में तो आपको टेंशन के जरुवत नहीं है जो आपका डिटा दोस्तों रहेगा वो रहे completely encrypted इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर ये dictionary attacks को भी prevent करेगा तो इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर जो settings है वो काफी easy हो जाएंगी उन devices के लिए जहाँ पर आपको screen वगरे नहीं मिलता है मतलब ऐसे दोस्तों बहुत सारे Wi-Fi वाले devices होते हैं जो Wi-Fi के उपर काम तो करते हैं लेकिन वहाँ पर उनमें खुद का कोई menu वगरे नहीं होता है तो वो भी काफी secure रहेंगे और दोस्तों इसके अलावा यहाँ पर main bar ध्यान रखने वाली बात यह है कि आपको मिलने वाली है 192 bit की security जो आपके overall connections को काफी secure बना देगी अब दोस्तों आप इस WPA3 को इस साल के second half तक तब आपको उसमें WPA3 का option मिल जाएगा तो यहाँ पर अभी WPA3 आने के बाद में हमरे जो security वो काफी अची हो जाएगी शायद hacking थोड़ी सी कम हो जाए और इसे में आप काफी safe तरीके से अपनी चीज़ें complete कर पाएं internet की इस मज़ेदार दुनिया में दोस् जोस्तों जेरेंड वन्दे मात्रम